नमस्कार दोस्तो आज मैं आपहुचा हूँ भद्री राजवंस के राजा रगुराज प्रताप सिंग के ग्रह जनपत प्रताप गड़ जिले में स्री जगत गुरु कृपालु जी महराज के द्वारा बनवाय गया प्रसिद्ध मंदिर भक्ति धाम भक्ति धाम मंदिर की दूरी प्रयाग राज जिले से लगभग सतर किलूमीटर है वहीं राइबरेली जिले से इसकी दूरी लगभग असी किलूमीटर है O.M. प्रताबगण मुख्याले से इस मंदिर की दूरी लगभग 30 km की है यह मंदिर मुख्य राजमार्क से लगभग 12 km की दूरी पर है यह मंदिर प्रताबगण जिले के कुंडा तहसील में मनगड़ गाम में पढ़ता है इस मंदिर का निर्माद स्री जगत गुरू कृपालु जी महराज के द्वारा कराया गया इस मंदिर के सन्रचड का सारा कार स्री जगत गुरू कृपालु जी महराज परिशत द्वारा किया जाता है इस मंदिर की नियू सन 1996 में रखी गई थी और यह मंदिर का कार सन 2005 में पूरा हुआ था यह मंदिर नीचे ग्राउंड फ्रोर से लेकर मंदिर के उपर बने धोस तक लगभग 105 फिट उचा है इस यह मंदिर दुनिया का पहला मंदिर है जो ग्रेनाइट पिलर पर बनाया गया हुआ है यह मंदिर दो मंजिला है मंदिर के प्रधम तल पर राधारानी एवं श्री कृष्ण का सुंदर चित्रण किया गया हुआ है एवं मंदिर के दूशरे तल पर श्री राम भगवान का सुन्दर चुत्रण है इस मंदिर का निर्माड अहंदाबाद के आर्किटिक्ट के द्वारा किया गया हुआ है यह मंदिर बाहर से पिंक स्टोन से बनाया गया हुआ है जो कि जैपुर से यहां पर लाया गया हुआ था जब कि मंदिर के अंदर वाइट मारबल का इस्तमाल किया गया हुआ है मंदिर परिसर में ही इसके अलावा वाइट मार्बल से बने ये सुन्दर एवं एक नए मंदिर का निर्माड हो रहा है मंदिर के दूसरी तरफ एक डोम नुमा एक स्थल बनाया गया हुआ है जहां से प्रति दिन सुबह पर निउस चैनलों पर भक्ति संध्या का भक्ति भजन का आयोजन किया जाता है जिसे आप लाइव कई सारे चैनल पर देख सकते हैं इस मंदिर में आने के लिए जो सबसे विसीज दिन है वो कौन से हैं वो मैं आपको बताता हूँ होली, जन्म अस्टमी, दिवाली, गुरु पुरुणमा और राधा अस्टमी के दिन इस मंदिर की देखने की छटा ही अलग होती है खास कर दिवाली के समय जब आप यहां पर आते हैं तो विभिन प्रकार की लाइटों से इस मंदिर को सजा दिया जाता है जो देखने में इसको एक अलग ही रूप दीता है तो आप परिवार के साथ दिवाली के समय एक बार यहां पर जरूर आएं यहां पर टरस्ट के द्वारा कई सारे विद्यालेओं अस्पताल एवं गौसालाओं का भी संचालन किया जाता है यहां पर आसपास की जिलों से हजारों की संख्या में लोग प्रति दिन यहां पर आते हैं मंदिर परिशर में जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई एंट्री फीस नहीं ली जाती है और यहां पर पार्किंग के लिए भी मंदिर के द्वारा किसी भी प्रकार का कोई पैसा नहीं लिया जाता है ये मंदिर अंदर से बहुत ही अलोकिक एवब बहुत ही भव है मनकड में ही जगत गुरु क्रिपालु जी महराज का जन्म भी हुआ था इसलिए यही पर उन्होंने इस भव्य मंदिर का निर्मान कराया यही से उन्होंने हजारो लाखों लोगों को प्रवचन भी दिया और हिंदु धर्म का उन्होंने व्याख्यान किया और लाखों लोगों तक उन्होंने हिंदु धर्म की मार्ग को प्रसस्त किया इसलिए जब कभी भी आप प्रताब कड़जिले में आप जाते हैं तो इस मंदिर के दर्शन करना ना भूले यदि वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करे और ज्यादा से ज्यादा कमेंट और शेयर करे और अपने सुझाओं कमेंट बॉक्स में देना न भूले बहुत बहुत धन्यवाद